Hello students, DoubtHut channel में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे कक्षा दसवीं गणित की प्रश्नावली 8.4 से।
प्रश्न संख्या 5 से शुरू करते हैं। हमें यहाँ पर सिद्ध करना है, दायां पक्ष और बायां पक्ष दिए हुए हैं, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड। हमें दायां पक्ष और बायां पक्ष को बराबर सिद्ध करना है। पहला पार्ट है cosecant theta minus cot theta का वर्ग बराबर होगा एक माइनस कोस थीटा बटे एक जमा कोस थीटा। हम लेफ्ट हैंड साइड को लेके चलते हैं, बाएं पक्ष को। Cosecant theta minus cot theta वर्ग, यहाँ पर हम लेफ्ट हैंड साइड को लेके चलेंगे और उसको राइट हैंड साइड के बराबर सिद्ध कर देंगे, तो हमारे दोनों पक्ष क्या हो जाएंगे, बराबर। कोसिकेंट थीटा को हम लिखेंगे एक बटा साइन थीटा घटा कोट थीटा को लिखेंगे कोस थीटा बटे साइन थीटा वर्ग। लघुत्तम लेंगे, लघुत्तम आएगा साइन थीटा, ऊपर आएगा एक घटा कोस थीटा पूरे का वर्ग बराबर होगा। अब देखिए ऊपर हमारे पास है एक घटा कोस थीटा वर्ग है, तो इसको अलग अलग कर लेंगे हम। इसका वर्ग बटे साइन थीटा है उसका वर्ग, तो साइन स्क्वायर थीटा, एक घटा कोस थीटा का वर्ग। इसको नहीं बदलेंगे क्योंकि हमें राइट हैंड साइड में दाएं पक्ष में लेके आना है एक घटा कोस थीटा बटे एक जमा कोस थीटा। तो यहाँ पर हम इसको बदलेंगे नहीं, इसको ऐसे रखेंगे, नीचे वाले को बदल लेंगे। साइन स्क्वायर थीटा को हम लिख देंगे एक घटा cos square theta. Sine square theta जमा कोस स्क्वायर थीटा बराबर होता है एक के। तो यहाँ से हमारे पास साइन स्क्वायर थीटा बराबर होगा एक घटा कोस स्क्वायर थीटा। तो हमने साइन स्क्वायर थीटा की जगह एक घटा कोस स्क्वायर थीटा लिख लिया। ऊपर आएगा एक घटा कोस थीटा पूरे का वर्ग है बटे, इसको हम लिख सकते हैं सूत्र से, एक को हम एक का वर्ग लिख सकते हैं, ये हमारे पास हो जाएगा ए का वर्ग घटा बी का वर्ग, ये सूत्र हो जाएगा। ए स्क्वायर घटा बी स्क्वायर बराबर होता है ए जमा बी गुणा ए घटा बी। तो यहाँ पर ए हमारा है एक और बी है कोस थीटा, तो ए का वर्ग घटा बी का वर्ग बराबर होगा ए जमा बी, एक जमा कोस थीटा गुणा ए घटा बी, एक घटा कोस थीटा।
ये आ जाएगा। ऊपर हमारे पास एक घटा कोस थीटा का वर्ग है, दो बार है, इसको हम लिख सकते हैं एक घटा कोस थीटा गुणा एक घटा कोस थीटा, दो बार लिख सकते हैं क्योंकि ऊपर वर्ग है, बटे नीचे हमारे पास है एक जमा कोस थीटा गुणा एक घटा कोस थीटा, इससे ये कट जाएगा, हमारे पास बच जाएगा ऊपर एक घटा कोस थीटा और नीचे है एक जमा कोस थीटा, और यही हमारा क्या है, दायां पक्ष, R H S, right hand side या दायां पक्ष। तो ये हमें सिद्ध करना था इसके बराबर, तो यहाँ से ये दोनों पक्ष क्या हो जाएंगे, बराबर। दूसरा पार्ट करते हैं, कोस ए बटे एक जमा साइन ए जमा एक जमा साइन ए बटे कोस ए बराबर होगा दो सिकेंट ए। इन दोनों पक्षों को हमें बराबर सिद्ध करना है, तो इस पक्ष को लेके चलेंगे हम लेफ्ट हैंड साइड को, बाएं पक्ष को। लघुत्तम लेंगे, लघुत्तम आएगा एक जमा साइन ए गुणा कोस ए, ये लघुत्तम आ जाएगा। जोड़ेंगे इनको, भाग देंगे इस लघुत्तम को इससे तो कट जाएगा, बचेगा कोस ए। कोस ए ऊपर भी कोस ए है, दोनों की गुणा कर देंगे कोस स्क्वायर ए, दोनों की गुणा करने पर आ जाएगा कोस ए का वर्ग जमा, फिर भाग देंगे इस लघुत्तम को कोस ए से, कोस ए कट जाएगा, एक जमा साइन ए, ऊपर भी एक जमा साइन ए, तो ये हमारे पास हो जाएगा एक जमा साइन ए का वर्ग कोस ए का वर्ग जमा, यहाँ पर ए जमा बी का वर्ग वो सूत्र लगाएंगे, तो यहाँ पर ए हमारा हो जाएगा एक और बी हो जाएगा साइन ए, तो ए का वर्ग एक का वर्ग जमा साइन ए का वर्ग जमा दो ए बी, ए है हमारा एक और बी है साइन ए बटे एक जमा साइन ए गुणा कोस ए। अब यहाँ से कोस ए का वर्ग जमा साइन ए का वर्ग इनको इकट्ठा कर लेंगे हम, कोस ए का वर्ग जमा साइन ए का वर्ग जमा एक का वर्ग एक जमा दो गुणा एक दो साइन ए।
बटे आएगा एक जमा साइन ए गुणा कोस ए। यहाँ से हमारे पास हो जाएगा एक जमा एक जमा दो साइन ए बटे एक जमा साइन ए कोस ए गुणा कोस ए, क्योंकि यहाँ से साइन स्क्वेयर ए जमा कोस स्क्वेयर ए बराबर होता है एक के। ये बराबर होगा दो जमा दो साइन ए बटे एक जमा साइन ए गुणा कोस ए। ऊपर दो कॉमन लेंगे, अंदर बचेगा एक जमा साइन ए बटे एक जमा साइन ए गुणा कोस ए। एक जमा साइन ए से एक जमा साइन ए कट जाएगा, दो बचेगा ऊपर, नीचे बचेगा कोस ए। दो गुणा एक बटा कोस ए, और यहाँ से हमारे पास ये हो जाएगा दो गुणा एक बटा कोस ए होता है सिकेंट ए, क्योंकि कोस और सिकेंट एक दूसरे के विपरीत होते हैं। ये हमारा राइट हैंड साइड में है, तो ये प्रूव हो जाएगा। तो यहाँ से दोनों साइड बराबर हो जाएंगे।